इस लड़की के पेट में काफी तेज दर्द हो रहा था। थोड़े देर बाद वो एक सांप को जन्म देती है। लड़की के पास बैठा आदमी उस सांप को उठाकर खा लेता है। अब वो अमर हो गया था। कुछ ही पलों में वो आदमी एक बहुत बड़े सांप में बदल जाता है। वो पूरी शहर को तबाह करते हुए आगे बढ़ने लगता है। तभी शहर के रक्षक जनरल मिंग वहां पर आ जाते हैं। उन्हें हर हाल में इस सांप को शहर में कैद करना होगा, वरना वो पूरी दुनिया तबाह कर देगा। लेकिन शहर का रक्षा कवच तो काम ही नहीं कर रहा था। अब मिंग अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके तीन स्पिरिट्स को बुला लेते हैं। तभी एक पेंटर नाम की स्पिरिट मिंग के चारों ओर एक दीवार बना देती है। बाकी की दो स्पिरिट उस सांप से लड़ने की कोशिश करने लगते हैं। स्नो स्पिरिट उस सांप पर बर्फ से हमला करता है और स्टोन उस सांप को चीरता हुआ आगे बढ़ने लगता है। इन सभी हमलों की वजह से उस सांप को काफी दर्द हो रहा था। अचानक से वो आदमी उस सांप के शरीर से बाहर आ जाता है। यहाँ पर एक काफी खतरनाक लड़ाई शुरू हो जाती है। वो दोनों स्पिरिट्स पर हमला करके उन्हें काफी जख्मी कर देता है। अब वो उन दोनों स्पिरिट्स को मारने के बाद मिंग की तरफ बढ़ने लगता है। तभी पेंटर अपनी पूरी शक्तियों का इस्तेमाल करके एक कवच बना लेता है, लेकिन वो सांप बहुत ताकतवर था। वो पेंटर को उठाकर हवा में ले जाता है और उसे भी मार देता है। दूसरी तरफ मिंग का साथी उस कवच को ठीक करके चालू कर देता है।